ये वीडियो उन बिगनर्स के लिए होने वाली है जिन लोगों को पता नहीं है बार, बीट और क्वांटाइज का हम कैसे यूज कर सकते हैं, या फिर अगर आपको दादरा ताल का पैटर्न बनाना हो तो हम बीट बार क्वांटाइज कैसे सेट करेंगे, अगर आपको कहरवा ताल का पैटर्न बनाना हो तो बीट बार क्वांटाइज हम कैसे सेट करेंगे, क्योंकि सबका ताल अलग अलग होता है, सबका पैटर्न यहाँ पे अलग अलग होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले जब आप किसी भी डांस सॉफ्टवेयर को खोलोगे तो सबसे पहले आपको इस तरह की एक प्लेलिस्ट देखने के लिए मिल जाएगी, चाहे आपका एफ एल स्टूडियो हो, क्यूबेस 13 Pro हो, या फिर क्यूबेस 5 हो, न्यूंडो 4 हो, कोई भी डांस सॉफ्टवेयर हो। और उसी के ऊपर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आपको नंबर देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं, थोड़ा सा इसको जूम करके ये चीज़ देख सकते हो। हम आपको बताएंगे कि अभी ये किस पैटर्न के ऊपर है, जैसे कि एक, एक से लेकर के दो नंबर तक, अगर हम इसको यहाँ से ऐड करके आपको दिखा दें तो एक, एक नंबर से लेकर के दो नंबर तक इसको हम एक बार बोलते हैं, और ये ए भी आपका एक बार हुआ, ए भी एक बार हुआ। लेकिन अगर हम इसको जोड़ देंगे यहाँ पे इस तरह से तो आपका दो बार का पैटर्न बन गया, और उसके बाद में इसको हम यहाँ से जोड़ देंगे तो तीन बार का पैटर्न हो गया। तो ये चीज़ आपको पता चल गया। अगर आपके पास कोई भी डांस हार्डवेयर हो तो जो नंबर दिखाई देते हैं एक नंबर से लेकर के दो नंबर तक, जो बड़ा वाला नंबर होता है इसको हम एक बार बोलते हैं। उसके बाद में बार के बाद में आ, आ जाती है बीट। तो थोड़ा सा इसको हम जूम करके भी आपको दिखाते हैं, ये देख सकते हो। तो अभी इसके अंदर कितना बीट आपको दिख रहा है, जैसे कि ये देख सकते हो एक पॉइंट टू यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये जो लाइन है यहाँ पे ये देख सकते हो, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक ये आपका एक बीट हो गया। ये भी आपका एक बीट है, ये भी आपका एक बीट है और ये भी आपका एक बीट है। अब यहाँ पे अगर हम चारों को मिला देंगे तो चार बीट आपका बन गया, यानी कि ये चीज़ आपको पता चल गया एक बार के अंदर चार बीट होती हैं। उसके बाद में अब यहाँ पे आ जाता है बीट के अंदर ये जो बॉक्स आपको दिख रहे हैं छोटे छोटे, तो सबसे पहले ये चीज़ देखिए कि बॉक्स हैं कितने। तो अभी अगर आप काउंटिंग करोगे यहाँ पे तो आपको चार बॉक्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे, एक दो तीन चार, इनको हम क्वांटाइज बोलते हैं। और अभी कितनी क्वांटाइज हैं, चार क्वांटाइज हैं। अब ये चीज़ आपको पता चल गया कि एक बार के अंदर चार बीट और हर एक बीट के अंदर चार क्वांटाइज होते हैं। अब ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कि ये है किस ताल का, कहरवा ताल का पैटर्न है, दादरा ताल का पैटर्न है। तो अगर आपके एक बीट के अंदर अगर चार क्वांटाइज दिखे तो वहाँ पे ये पैटर्न होता है आपका कहरवा ताल का। अगर तीन क्वांटाइज दिखें तो वो होता है दादरा ताल का। तो जैसे कि यहाँ पे अब आ जाइए, अब आपको ये चीज़ पता हो गया कि बीट बार क्वांटाइज है क्या चीज़। तो सबसे पहले यहाँ पे आइएगा, यहाँ पे अगर क्लिक कीजिएगा तो ये बार, बीट और उसके बाद में क्वांटाइज यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी। और उसके बाद में यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कई सारे नंबर दिखाई देंगे, 160, वन थर्टी टू इस तरह के आपको नंबर दिखाई देंगे। मान लीजिए अगर आपको कहरवा ताल का पैटर्न बनाना है तो यहाँ पे आइएगा और वन बाई सिक्सटीन के ऊपर आपको क्लिक कर दीजिएगा। और वन बाई सिक्सटीन का मतलब क्या होता है, जैसे कि एक बार के अंदर चार बीट हो गई और हर बीट के अंदर चार क्वांटाइज। अगर ये जोड़ दोगे चार चार आठ चार बारह चार सोलह, यानी कि सोलह, यानी कि एक बार का सोलह क्वांटाइज फाइल। कुछ आप इस तरह से इसको देख सकते हो और समझ सकते हो। तो अभी आपको अगर मान लीजिए कहरवा ताल का अगर आपको पैटर्न बनाना हो तो वन बाई सिक्सटी आप सेलेक्ट कर दीजिएगा। जैसे कि अगर आप वन बाई फोर सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो क्या चीज़ आपको दिखाई दे रहा है। आपकी जो क्वांटाइज थी वो यहाँ पे हाइड हो चुकी हैं, सिर्फ आपकी बीट ही यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है, कुछ इस तरीके से। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे आते हो, अगर वन बाई वन सेलेक्ट कर देते हो तो सिर्फ आपका एक बार यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे अगर आप मान लीजिए दूसरे बीट पे अगर कोई चीज़ रखना चाहते हो किक क्लैप, तो भी नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पे आपको कोई भी पैटर्न है सेलेक्ट नहीं, क्योंकि वन बाई वन सेलेक्ट करके रखे हो। और यहाँ पे होना चाहिए वन बाई सोलह, जिसके अंदर आपको चार क्वांटाइज भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। ये मैंने सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद में जैसे कि अगर हम इसका दादरा ताल का पैटर्न देखें तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आ जाएगा वन बाई एट ट्रिपलेट। अगर आप इसके ऊपर क्लिक कर दोगे तो अभी यहाँ पे देखिएगा आपका एक बार तो यहाँ पे कुछ नहीं हुआ, सिर्फ एक बार यहाँ पे आपका दिख रहा है और हर बार एक बार के अंदर आपको चार बीट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। चार बीट देखो, एक से लेकर के दो तक आपका एक बीट, दो बीट, तीन बीट और चार बीट। लेकिन यहाँ पे अगर आप क्वांटाइज फाइल देखोगे एक बीट के अंदर, तो पहले कहरवा ताल में कितना था, चार क्वांटाइज, और दादरा ताल में कितना क्वांटाइज है, तीन क्वांटाइज। तो ये आपको पता चल गया कि अगर आपको कहरवा ताल का पैटर्न बनाना है तो वन बाई सिक्सटीन आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो इसमें आपको एक बार के अंदर चार बीट, चार बीट के अंदर यानी कि हर बीट के अंदर चार चार क्वांटाइज यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगी। तो वो आपका कहरवा ताल का पैटर्न हो गया। अगर आपको दादरा ताल का पैटर्न बनाना हो तो वन बाई एट ट्रिपलेट आपको सेलेक्ट कर देना होगा। इसके अंदर भी एक बार के अंदर चार बीट आपको मिल जाएंगी, लेकिन हर बीट के अंदर चार क्वांटाइज नहीं बल्कि तीन ही क्वांटाइज आपको देखने के लिए मिलेंगी। और ये आपका पैटर्न होता है दादरा ताल का। अब जैसे कि अभी हम इसको सेलेक्ट करके रखते हैं कहरवा ताल पे, हम यहाँ पे आते हैं, कोई भी एक बीट सैम्पल्स को डाल देते हैं। जैसे कि मैंने उठाया किक और उसके बाद में ऐसे ही इसको छोड़ दिए, मैंने छोड़ दिया, ऐसे किक को डाल दिया। अब यहाँ पे देखिएगा, अगर आप यहाँ पे बार सेलेक्ट करके रखते हो, जैसे मैंने बार सेलेक्ट करके रखा, अगर मैं इसको बीट पे ले जाना चाहूँ तो बीट पे नहीं आएगा ना, तो क्वांटाइज पे आएगा। देखो ऐसे पकड़ कर रखेंगे नहीं आएगा ये। अगर हम कंट्रोल डी भी करते हैं ऐसे, अगर मैं इसको पकड़ कर ऐसे रखता हूँ, देखो पीछे की साइड हो गया, ये नहीं आया। हम इसको डिलीट करेंगे, देखो एक यहाँ से डिलीट हो जाएगा। कंट्रोल जेड करेंगे, वापस लाएंगे। अगर हम यहाँ से <clears throat> बार सेलेक्ट किए हैं तो जो हमारा बीट जाएगा देखो आगे की तरफ जाएगा।
ये कुछ इस तरीके से जाएगा क्योंकि मैंने बार सेलेक्ट करके रखा है। बार के बीच में बीट बार, बीट और क्वांटाइज पे काम यहाँ पे नहीं करेगा। तो हम क्या करेंगे, बीट अगर रख के देखते हैं तो ये देख सकते हो अभी आपके बीट के ऊपर जो भी सैंपल्स है वो आपका आना स्टार्ट हो गया। अगर हम यहाँ पे आते हैं क्वांटाइज सेलेक्ट करते हैं तो ये देख सकते हो ये आपका क्वांटाइज पे भी आना स्टार्ट हो चुका है कुछ इस तरीके से। यानी कि जब आप किसी भी गाने का अगर आप रिदम बनाइएगा दादरा ताल का, कहरवा ताल का, तो आप यहाँ पे आकर के यूज क्वांटाइज ही आपको सिलेक्ट करके यहाँ पे रखना है। मान लीजिए आप यहाँ पे बार सेलेक्ट करके रखोगे, अगर मान लीजिए इसको आपको यहाँ पे क्वांटाइज पे रखना है या तीसरे क्वांटाइज पे रखना है तो वो नहीं आएगा। तो यहाँ पे आपको यूज क्वांटाइज करके रखना है जिससे आप सभी क्वांटाइज और बीट के ऊपर आप काम कर सकते हो। अब इसको आप जैसे डुप्लीकेट करोगे और आप यहाँ से सिलेक्ट करके फिर से कंट्रोल डी कर दीजिए और इस तरह से सिलेक्ट हो जाएगा। ये देख सकते हैं अब आपका यहाँ पे बीट पे यहाँ पे आना स्टार्ट हो गया। मान लीजिए आपको अगर कोई भी सैंपल्स अगर आपको क्वांटाइज पे रखनी है, जिससे हम यहाँ पे जाएंगे और क्लिप्स ले लेंगे और उसके बाद में क्लिप्स को उठा करके और अगर इसको हम क्वांटाइज पे रखना है तो देखिए अब यहाँ पे क्वांटाइज पे आ जाएगा कुछ इस तरह से। आप इसको कहीं भी ले जा सकते हो। ये चीज़। और उसके बाद में आ जाता है ग्रीट। अगर मान लीजिए इसको आप डिसेबल कर देते हो तो इसको देखो कहीं भी ले जा सकते हो। ये चीज़ देखो, अगर मान लीजिए इसको बीट पे रखते हो तो बीट पे नहीं आएगा। मान लीजिए देखो थोड़ा आगे पीछे चला जाता है, ये चीज़ है। अगर यहाँ पे थोड़ा सा हम इसको करके अगर इसको इनेबल कर देते हैं, अगर इसको हम आगे की तरफ बढ़ाते हैं तो देखिएगा ये बीच में नहीं रुकेगा। इस तरह से आप इसको सेट कर सकते हो। और ये काम कब किया जाता है, मान लीजिए आपको बीट पे रखना है, कोई भी सैंपल्स रख दीजिए। अगर मान लीजिए आपको इसको कट करना है और कट आपको बीच से करना है, क्वांटाइज के बीच से, यानी कि यहाँ से कट करना है, तो अभी ये नहीं कट होगा। देखो यहाँ से नहीं कट, कट होगा, ये डायरेक्ट आ करके यहाँ से कट होगा, ये क्वांटाइज फाइल से। तो हम क्या करेंगे, इसको हम डिसेबल कर देंगे। अब देखो इसको कहीं से भी कट कर सकते हैं, ये चीज़ होता है। तो इसको आपको इनेबल करके रखना है। अगर मान लीजिए बीच से आपको कहीं से भी अगर आपको कट करना है तो इसको आप डिसेबल कर दीजिएगा कुछ इस तरह से। तो अभी आपको पता चल गया है कि बीट बार क्वांटाइज किसे कहते हैं, इनको हम कैसे यूज कर सकते हैं। अगर आपको दादरा ताल का पैटर्न बनाना हो तो हम इसको कैसे यूज करेंगे, कहाँ पे हमें बीट सेट करना है, कहाँ पे हमें क्वांटाइज सेट करना है। दादरा ताल के लिए मैं पैटर्न आपको बता दिया और कहरवा ताल के लिए भी आपको हम आपको पैटर्न बता दिए हैं। तो अगर आप बिगनर्स हो और अगर आप इस वीडियो को देखे होगे, पूरा लास्ट तक देखे होगे, तो आप किसी भी गाने के बीट को बना सकते हो और लाइफ में आप कभी भी नहीं भूलोगे कि बीट बार क्वांटाइज का हम यूज कैसे करें। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।